Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. Student, जितने बच्चे 2025 बोर्ड एग्जाम का पेपर देने वाले हो तो उनके लिए वीडियो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों को एक वायरल पेपर बताने वाला हूं गणित का। 822 आईबी कोड है। यह पेपर आप लोगों के एग्जाम में 100% बनेंगे और सभी बच्चे 70 में 70 नंबर लेकर आएंगे। आज ही मैं बता देता हूं, पूरा का पूरा सोल्यूशन बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा लाइक कर देना, एडमिट कार्ड लेकर जरूर जाना, भूलना मत। यहाँ पे अनुक्रमांक और यहाँ पे नाम अपना डालना है आप लोगों को। और इस पेपर को हल करने के लिए आपके पास जो टाइम दिए जाएंगे वो 3 घंटे 15 मिनट का समय दिया जाएगा इस पेपर को हल करने के लिए। नीचे जब हम पढ़ेंगे तो यहाँ पे नोट दिया गया, नोट पढ़ना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। नोट में यहाँ पर लिखा है कि प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। कहने का मतलब है कि 15 मिनट में इस पेपर को आप पढ़ सकते हो और 3 घंटे में इस पेपर को सॉल्व करने हैं यहाँ पे। इसके बाद निर्देश दिया गया है। निर्देश में बोला है पहला कि सभी प्रश्न अनिवार्य है, मतलब इसमें जितने प्रश्न दिए गए हैं सारे प्रश्न करना अनिवार्य है। इसके बाद दूसरा बोला है कि इस प्रश्न पत्र के अ और ब दो खंड है, मतलब यह पेपर दो खंडों में बना हुआ है, एक तो खंड अ में, दूसरा खंड ब में। तीसरा है कि खंड अ में एक अंक के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न है। खंड अ में 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोगों को। इसके बाद खंड ब में 50 अंक के विस्तृत उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे आपको, जिसमें से आप लोगों को 2 नंबर, 4 नंबर और 6 नंबर के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या है कि खंड ब में कुल 5 प्रश्न है, टोटल 5 प्रश्न दिया गया है खंड ब में। इसके बाद है प्रत्येक प्रश्न के आरंभ में स्पष्ट लिख दिया गया है कि उसके कितने खंड आपको करने हैं। और अगला निर्देश है कि प्रश्न के अंक उनके सम्मुख अंकित है, मतलब हर एक प्रश्न के आगे आपको बताया गया कि प्रश्न 1 नंबर का है, कि 2 नंबर का है, कि 4 नंबर का है, कि 6 नंबर का है। हर एक प्रश्न के आगे आपको लिखा हुआ मिलेगा। इसके बाद है कि प्रथम प्रश्न से आरंभ कीजिए और अंतिम प्रश्न तक करते जाइए, जो प्रश्न न आता है उस पर समय नष्ट न कीजिए, मतलब शुरू से लास्ट तक करते जाइए, जो प्रश्न नहीं आ रहा उसको छोड़िए, उस पर समय नष्ट करने की जरूरत आप लोगों को नहीं है, आगे बढ़ना है क्योंकि सारे प्रश्न आपको करने हैं। लेकिन इस वीडियो जब आप पूरा देख लोगे तो सारे क्वेश्चन ही कर दोगे, क्योंकि यही पेपर आने वाला है, सब कुछ आप लोग पूरा 70 में 70 नंबर कराओगे, जितना हो सके उतना प्रैक्टिस इस पेपर को करके जाना। इसके बाद है यदि रफ कार्य के लिए स्थान अपेक्षित है तो उत्तर पुस्तिका के बाएं पृष्ठ पर कीजिए और फिर काट दीजिए और उस पृष्ठ पर कोई हल न कीजिए। कहने का मतलब कि अगर जो आप रफ कार्य करना चाहते हैं तो जो पेज मिलेगा, पेज के जो आप लोगों को मिलेगा कॉपी, कॉपी के लास्ट में आप रफ कार्य कीजिए, लास्ट में फिर उसको काट दीजिएगा। इसके बाद रचना के प्रश्नों को हल करना, हल में रचना रेखाएं न मिटाएं यदि पूछा गया तो रचना के पक्ष को संक्षिप्त में अवश्य लिखें। कहने का मतलब कि कुछ मैथमेटिक्स में रचना वाले प्रश्न होते हैं, जो रचना अगर पेंसिल से आप करो तो उसको मिटाना नहीं, उसको छोड़ देना उसी तरह। इसके बाद है लास्ट आप लोगों का निर्देश कि जिन प्रश्नों के हल में चित्र खींचना आवश्यक है उनमें स्वच्छ एवं शुद्ध चित्र अवश्य खींचिए, बिना चित्र के ऐसे हल अपूर्ण और अशुद्ध माने जाएंगे। जो चित्र बनाने वाले प्रश्न उसको चित्र बनाना ही आपको पड़ेगा, अन्यथा उसमें नंबर आप लोगों के काट लिए जाएंगे, इतना याद रखो। देखो स्पष्ट उसमें बोल रखा है। पेपर स्टार्ट होता है यहाँ से आप लोगों का खंड अ, खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न है। और देखिए पहला बहुविकल्पीय प्रश्न क्या पूछा गया है कि यदि 65 और 117 के एचसीएफ को पैंसठ पी माइनस एक सौ सत्रह के रूप में व्यक्त किया जाए तो पी का मान होगा। एक एक प्रश्न पे डिस्कस करूंगा, आप ध्यान से देख लेना, बाद में भूलना मत, एग्जाम में जाकर के भूल जाना और वहां पे आप नंबर ना लेके आओ पाओ। सत्तर में सत्तर नंबर लेकर आना, पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। देखिए ध्यान से समझने का प्रयास करो। कह रहा है कि पैंसठ और एक सौ सत्रह का पहले एचसीएफ निकालो, जो एचसीएफ आएगा उसको इतना के बराबर कर दो। देखिए तो सिंपल क्या करेंगे हम लोग, कैसे इसको सॉल्व करेंगे। पैंसठ है, आप पैंसठ लिख दो। पैंसठ का आप सबसे पहले क्या करोगे, अभाज्य गुणनखंड करोगे। अभाज्य गुणनखंड करोगे तो पैंसठ को आप क्या लिख सकते हो, तो आप सिंपल लिख सकते हो पांच गुणे तेरह, क्योंकि तेरह पांच पैंसठ होता है। अभाज्य गुणनखंड के रूप में आपने तोड़ दिया। एक सौ सत्रह की बारी आई, आप नोट करोगे एक सौ सत्रह। एक सौ सत्रह को आप कैसे तोड़ोगे, तो आप कहोगे कि इसको हम लिख सकते हैं तीन गुणे तीन, तीन तिहाई नौ और तेरह नवा एक सौ सत्रह। इसको हम लोग इस तरह लिख सकते हैं, तीन गुणे तीन गुणे तेरह लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं। इसका हमें ज्ञात करना क्या है, एचसीएफ। तो पहले इन दोनों का एचसीएफ ज्ञात कर देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे एचसीएफ। एचसीएफ क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जो दोनों में कॉमन हो। तो आप कहोगे सर तेरह इसमें भी है, तेरह इसमें भी है, तो तेरह जो है उसका क्या हो जाएगा, एचसीएफ हो जाएगा। अब तेरह यहाँ पे क्या हो गया, एचसीएफ हो गया। जब तेरह एचसीएफ हो गया तो इस एचसीएफ को पैंसठ पी माइनस एक सौ सत्रह के बराबर कर दो सिंपल। तो यहाँ पे कर देते हैं, ये हो जाएगा पैंसठ पी और माइनस एक सौ सत्रह के बराबर हम कर देंगे तेरह को। अब यहाँ पे देखिए आंसर कैसे आएगा, ये हो जाएगा आप लोगों का पैंसठ पी बराबर तेरह और माइनस एक सौ सत्रह उधर जाएगा तो प्लस एक सौ सत्रह हो जाएगा। तो यहां से क्या हो जाएगा आप लोगों का पैंसठ पी बराबर सात तीन दस और एक एक दो एक तीन और ये कितना हो जाएगा आप लोगों का एक, एक सौ तीस। यहाँ पे लिख देता हूँ एक सौ तीस। अब यहाँ पे किसकी वैल्यू पूछा हमको, पी से पूछा है, तो पी बराबर क्या हो जाएगा एक सौ तीस और ये आपका पैंसठ इधर गुणा में उधर जाएगा तो पैंसठ किसमें हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। अब यहां से पैंसठ से कटा दो तो पैंसठ दूनी की कितना होता है एक सौ तीस। तो यहाँ आप देखो पी बराबर क्या आ गया दो, और यही पी का वैल्यू तो हमसे पूछा था कि पी बराबर क्या होगा, तो पी बराबर दो आ गया। इसका मतलब यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दो दिया है बिल्कुल, तो ये प्रैक्टिस करके जाना, ठीक है, और तुरंत जाकर तुरंत इसको लगा देना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। एक एक प्रश्न इसी तरह मैं समझाता चलूंगा, एक प्रश्न छोड़ने वाला नहीं हूं, क्योंकि सारे बच्चों को सत्तर में सत्तर नंबर चाहिए। दूसरा देखो, टू टेन पैंतालीस अंश बटे वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश का मान होगा। देखिए कैसे इसको लगाएंगे, बहुत ही ज्यादा सिंपल है मेरे प्यारे बच्चों। देखो कैसे इसको लगाएंगे, मैं पेज ले लिया। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, सिंपल, यहाँ पे टू लिखा है ना, तो आप टू लिखोगे, फिर इंटू, इसमें इंटू का चिन्ह छुपा होता है। टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, आप कहोगे सर टेन पैंतालीस अंश का मान यहाँ पे कितना होता है एक, तो यहाँ पे लिखोगे एक बटे में वन, फिर आप नीचे वन, प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश, मतलब टेन पैंतालीस अंश का मान लिख के इसको स्क्वायर कर दो, तो टेन पैंतालीस अंश का मान तो अभी हमने देखा एक, इसका क्या कर देना आपको, स्क्वायर कर देना है। अब देखिए क्या होगा यहाँ पे, तो दो को गुणा एक में करोगे तो ऊपर तो दो आ गया और नीचे आपके क्या आ जाएगा एक प्लस एक का स्क्वायर करोगे तो एक ही आने वाला है, तो ये हो जाएगा ऊपर तो दो और नीचे एक एक मिलके क्या हो जाएंगे दो, और दो से दो जब काट दोगे तो क्या बचेगा, सिर्फ एक ही तो आएगा। ये हो गया आप लोगों का आंसर। तो एक देखो ऑप्शन में दिया है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना दे, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? बिल्कुल आसान तरीका है कि नहीं? बिल्कुल। ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं समझाऊं आप लोगों को समझ में ना आए और आप सत्तर में सत्तर नंबर ना लेके आए। ठीक है, आगे देखिए, आगे आप लोगों का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न क्या है कि पंद्रह, अठारह और चौबीस का लस है। अब यहाँ पे लस ज्ञात करना है। ठीक है, देखिए किस प्रकार लस ज्ञात किया जाता है। तो लस ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम लोग अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ेंगे सबको। तो यहाँ आपको पंद्रह है, ठीक है, पंद्रह को आप क्या लिख सकते हो, तो आपको पंद्रह को हम लिख सकते हैं तीन पांच पंद्रह, तीन गुणे पांच, ऐसे ही तो लिखेंगे। पंद्रह को अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ दिया मैंने। इसके बाद अठारह है, चलिए अठारह को भी लिख लेते हैं भाई। अठारह को क्या लिख देंगे, तो दो तिहाई छह और छह तिहाई अठारह, दो गुणे तीन गुणे तीन। इसी तरह नीचे आप बढ़ेंगे चौबीस, चौबीस है, चौबीस को हम क्या लिख सकते हैं, तो चौबीस को हम लिख सकते हैं दो से कटाएंगे तो बारह बार में, फिर दो से कटाएंगे तो छह बार में, तो दो दो दूनी के चार और चार दूनी के आठ और आठ त्रिके चौबीस, ऐसे लिख सकते हैं बिल्कुल। अब ध्यान से देखो, यहाँ पे तीन है, एक बार तो तीन पे पावर एक लिख सकता हूँ, पांच भी एक बार है तो पांच पे पावर एक लिख सकता हूँ बिल्कुल। यहाँ पे देखो दो एक बार है तो दो पे पावर एक लिख सकता हूँ, तीन यहाँ पे दो बार है तो तीन पे पावर दो लिख सकता हूँ। इसी तरह दो यहाँ पे तीन बार है तो दो पे पावर तीन लिख दूंगा, तीन यहाँ एक बार है तो तीन पावर एक लिख सकता हूँ बिल्कुल। चलिए, तो मैंने आप लोगों को नियम बताया था एलसीएम निकालने के लिए। एलसीएम का नियम ये कहता है कि अभाज्य संख्या लीजिए और सबसे बड़ी घात लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन सी अभाज्य संख्या इसमें दिख रही है, एक तो दो, एक तो तीन, एक पांच, सभी अभाज्य संख्या कौन कौन सी है, एक तो दो है, एक तीन, एक पांच। तो मैं दो को लूंगा, तीन को लूंगा, पांच को लूंगा और सबसे बड़ी घात लेते हैं तो दो की सबसे बड़ी घात क्या है, तीन, तीन की सबसे बड़ी घात क्या है, तीन पे पावर दो, पांच की सबसे बड़ी घात क्या है, पांच पे पावर एक। अब यहां से दो पे पावर तीन का मतलब आठ होता है, तीन पे पावर दो का मतलब नौ होता है, पांच पे पावर एक मतलब पांच होता है। जब इसको हल करोगे तो आठ पांच चालीस और चालीस नवा तीन सौ साठ। अब तीन सौ साठ जो है आ गया आप लोगों का एलसीएम। अब बताइए कोई दिक्कत है इसमें, थोड़ा सा भी दिक्कत हुआ आप लोगों को? नहीं होना ही नहीं चाहिए। तीन सौ साठ का मतलब मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो गया। कोई समस्या आप लोगों को नहीं होगा ही नहीं होगा बिल्कुल। आप बस ध्यान से वीडियो देखते जाइए, एक ऐसा प्रश्न नहीं होगा जो आप लोगों को ना समझ में आए, सारे प्रश्न समझ में आएंगे, गारंटी मेरी, बस आप ध्यान से सुनते रहो। चौथा प्रश्न देख लो क्या है, एक सौ अड़तालीस एक सौ पचासी का सरलतम रूप। एक बात अपने दिमाग में नोटिस कर लो, जब भी सरलतम रूप पूछे जैसे आप पूछ दिया है आपको एक सौ अड़तालीस बटे एक सौ पचासी। जब भी आपको सरलतम रूप पूछे ना तो आप सिंपल काम करो कि इन दोनों का एचसीएफ निकाल लो। तो एचसीएफ आप भाग विधि द्वारा निकाल लो। एक सौ पचासी में हम किसका भाग देंगे, 148 का। भाग विधि द्वारा आप मसक याद करना जानते हो ना, भाग कितनी बार जाएगी, एक बार में, तो हो जाएगा 148। ठीक है, ये देखा हासिल तो पंद्रह, पंद्रह में से आठ जाएगा तो आठ सात पंद्रह, सात बच जाएगा। यहाँ पे सात, सात में से चार जाएगा तो तीन, ये आपका कैंसिल, कितना हो गया सैंतीस। अब सैंतीस का भाग देंगे हम लोग किसमें, 148 में, तो सैंतीस चौको होता है 148। अब ये कट गया तो जिससे पूरा का पूरा कट जाता है वही आपका मसा कहलाता है। तो यहाँ मसा जो है एचसीएफ क्या आ जाएगा, सैंतीस आ जाएगा। अब करना है ना, जब सरलतम रूप पूछे ना कि एक सौ अड़तालीस एक सौ पचासी का सरलतम रूप बताइए, तो जो एचसीएफ आया है ना उसी एचसीएफ से भाग दे दो ऊपर नीचे, तो सैंतीस का भाग ऊपर भी दे देंगे और नीचे भी सैंतीस का भाग दे देंगे। तो आप देखो 148 में जब सैंतीस का भाग दोगे तो कितना बार में कटेगा, चार बार में कट जाएगा। और जब सैंतीस का भाग एक सौ पचास में दोगे तो सात पाँच पैंतीस, पांच बार में कट जाएगा। तो चार बटे के पांच जो है इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, बिल्कुल आंसर आ जाएगा। इससे सरलतम रूप हो ही नहीं सकता, अब इससे छोटा हो ही नहीं पाएगा, वो डायरेक्ट छोटा एकदम बिल्कुल प्राप्त होगा, ये नियम कहता है। तो चार बटे पांच का मतलब आप देख लो पहला वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो गया मेरे प्यारे बच्चों, पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो गया। समझ में आ रहा है आप लोगों को? बिल्कुल ऐसा हो नहीं सकता ना समझ में आए। आगे देखिए पांचवा प्रश्न, देखिए पांचवा प्रश्न क्या है। पांचवा मेरे प्यारे बच्चों कि P के किस मान के लिए समीकरण तीन एक्स माइनस वाई प्लस आठ बराबर जीरो और छह एक्स माइनस पी वाई बराबर सोलह के संपाती रेखाएं निरूपित करती हैं। बहुत जबरदस्त प्रश्न है। अब यहाँ पे दो समीकरण दिया है, कह रहा है कि संपाती रेखाएं अगर निरूपित करती हैं तो बताओ P का मान क्या होगा। बहुत सिंपल तरीका मैं आपको बताने वाला हूं, दोनों समीकरण को नोट करो। क्या है, तीन एक्स माइनस के वाई प्लस आठ बराबर जीरो, ये पहला हो गया। दूसरा है आप लोगों का छह एक्स माइनस पी वाई बराबर में आपका क्या दिया है, सोलह दिया है। एक काम बस करो आप कि जो सोलह है उसको इधर लाओ, तो हो जाएगा आप लोगों का छह एक्स माइनस के पी वाई प्लस सोलह इधर आएगा तो माइनस के सोलह बराबर क्या बचेगा, जीरो। ये काम आपको कर लेना है। ये आपका पहला रेखा है, तो पहला रेखा का समीकरण आप A one X B one Y plus C one मान लो, तो यहाँ पर लिख लेना A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो। ये पहला रेखा है तो उसका पहला रेखा का समीकरण आपने मान लिया। इसके बाद ये दूसरा रेखा है तो इसको वही चीज मानो, बस ए टू मान लो, बी टू मान लो, सी टू मान लो, तो ये हो जाएगा आप लोगों का A two X plus B two Y और प्लस सी टू बराबर जीरो। अब इसका तुलना कर लो, तुलना करके आप A one B one C one और यहाँ से A two B two C two निकाल लो तुलना करके। तो यहाँ से एक्स से एक्स देखो कैंसिल हो जाएगा, तो ए वन बराबर क्या आ गया, तीन आ गया। इसी तरह वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा तो बी वन बराबर वाई क्या आ गया, कुछ नहीं तो एक तो छिपा है ना, तो माइनस एक हो जाएगा। इसी तरह सी वन बराबर क्या हो जाएगा, सी वन बराबर आठ हो जाएगा। तो यहाँ A one B one C one के वैल्यू निकल गया। इसी तरह यहाँ एक्स से एक्स काटोगे तो ए टू बराबर छह आ गया, वाई से वाई कैंसिल करोगे तो बी टू बराबर माइनस के पी आ गया, और सी टू बराबर क्या आ गया, माइनस के सोलह आ गया। समझ में आ गया आप लोगों को? चलिए तो यहां से आप A two B two C two का वैल्यू निकाल दिया आपने। अब यहां से एक चीज बोला था आप लोगों को कि संपाती रेखाएं निरूपित करती हैं। उसने क्या बोला था कि संपाती रेखाएं निरूपित करती हैं, संपाती रेखाएं निरूपित करती हैं, यही तो बोला था ना क्वेश्चन में कि संपाती रेखा निरूपित करती हैं। तो संपाती रेखा निरूपित करती हैं तो उसका समीकरण होता है, लिख लो यहाँ पे लिखवा देता हूं। उसका समीकरण ये कहता है कि ए वन बाटा ए टू जो होता है वह बराबर होने लगता है बी वन बाटा बी टू के, और यह बराबर होने लगता है सी वन बाटा सी टू के। कब? जब आप कहेगा कि संपाती रेखाएं होती हैं तो यही प्रतिबंध होता है। अब यहाँ बस वैल्यू तो आप लोगों को रखना है, कितना सिंपल है, देखो वैल्यू रख लो। ए वन, ए वन का वैल्यू है तीन, फिर नीचे ए टू, ए टू का वैल्यू यहाँ से छह बराबर बी वन, बी वन का वैल्यू इधर का माइनस एक और बी टू का वैल्यू यहाँ से माइनस के पी बराबर सी वन का वैल्यू यहाँ से आठ और सी टू का वैल्यू यहाँ से नीचे माइनस के सोलह हो गया। अब यहां से क्या करेंगे, तो यहां से सिर्फ चाहोगे तो इन दोनों से ही मिलके आप हल कर सकते हो, इन दोनों को लेकर ही हल कर सकते हो आप। देखो तो यहाँ क्या होगा, माइनस से माइनस से कैंसिल कर दो, पी का गुणा जब तीन में करोगे तो ये तीन पी हो जाएगा, बराबर छह का गुणा एक में करोगे तो ये क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो यहाँ से पी का वैल्यू निकाल लो तो पी बराबर क्या हो जाएगा, छह बटे तीन, क्योंकि ये गुणा में उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा। तो पी बराबर क्या गया, तीन दूनी के छह दो, पी बराबर दो। और यही पी का तो मान पूछा था तो दो ही तो होगा, देखिए दो दिया है तो यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन में, देखिए ऑप्शन में दो, मतलब देखिए बी वाला ऑप्शन, बी वाला दो दिख रहा है ना, बिल्कुल यही होगा राइट आंसर। बहुत ही ज्यादा सिंपल है, समझ में आ गया आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए सेम क्वेश्चन वही है, क्वेश्चन नंबर सिक्स सेम वही है। बोला है कि यदि तीन एक्स प्लस दो पी वाई बराबर दो और दो एक्स प्लस पांच वाई प्लस एक बराबर जीरो द्वारा निरूपित रेखाएं परस्पर समांतर हो। अभी हमने क्या देखा, संपाती, अभी हमने देखा संपाती, लेकिन यहाँ पे पूछ लिया समांतर हो तो पी का मान ज्ञात कीजिए। अब वहां पे क्या था, वहां पे संपाती था तो हमने पी का मान ज्ञात करा, अब यहाँ पे समांतर है। सेम नियम यही रहेगा, बस प्रतिबंध वहां से चेंज हो जाएंगे, तो वहां से जो आप लोगों को बस वैल्यू आप लोगों को रख देना। मैं आप हल करके दिखा देता हूं आपको सिंपल। सबसे पहले आप नोट करो क्या है, तीन यक्स प्लस दो पी वाई बराबर दो, इसके बाद क्या है, दो एक्स प्लस पांच वाई प्लस एक बराबर जीरो। देखो बराबर में जीरो होना चाहिए, यहां बराबर में जीरो नहीं तो दो को इधर ला दो, तो दो को इधर लागो तो ये हो जाएगा आप लोगों का तीन यक्स प्लस दो पी वाई प्लस दो इधर आएगा तो माइनस दो बराबर जीरो। अभी तो हो गया ना, तो ये आप लोगों का पहला रेखा हो गया, ये आप लोगों का दूसरे रेखा का समीकरण हो गया। तो पहला वाला से तो A one B one C one निकलेगा, दूसरा वाला से A two B two C two निकलेगा। तो मैं डायरेक्ट अब निकाल देता हूं आप लोगों को। अब ए वन बराबर क्या होगा, ए वन मतलब यक्स का गुणांक, तो यक्स का गुणांक तीन है, इसी तरह बी वन क्या होता है, वाई का गुणांक, वाई का गुणांक यहाँ पे टू पी है। इसी तरह सी वन, सी वन बराबर अचर पद जो कि माइनस दो दिया हुआ है। तो यहाँ से A one B one C one निकल गया। यहाँ से A two B two C two निकाल लो, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ए टू बराबर, ए टू मतलब एक्स का गुणांक, एक्स का गुणांक यहाँ पे दो है। बी टू क्या होगा, बी टू मतलब वाई का गुणांक यहाँ पे पांच है। सी टू मतलब अचर पद जो कि दिया है प्लस एक। तो यहाँ सब कुछ तो निकल ही गया। अब बस यहाँ पूछा है समांतर हो, यहाँ पूछ दिया कि अगर समांतर हो तो पी का वैल्यू बताइए। तो यहाँ पे बस नियम आप लोगों का चेंज हो जाएगा। समांतर में क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों कि ए वन बाटा ए टू बराबर तो होता है बी वन बाटा बी टू के, लेकिन यह बराबर नहीं होगा सी वन बाटा सी टू के। और उस संपाति में क्या होता था कि तीनों बराबर होता था, लेकिन बस ये वाला बराबर सी वन बटा सी टू बराबर नहीं होगा। तो हम लोग वैल्यू रख लेते हैं, ए वन का वैल्यू तीन रख लेंगे, ए टू का वैल्यू यहाँ से दो रख लेंगे, बराबर बी वन का वैल्यू यहाँ से दो पी रख लेंगे और बी टू का वैल्यू यहाँ से हम लोग पांच रख लेंगे। अब देखिए दो को गुणा पी में करोगे तो दो दूनी के चार पी बराबर पांच को गुणा तीन में करोगे तो पांच तिहाई पंद्रह। अब यहाँ से पी का वैल्यू निकालो तो पी बराबर क्या हो जाएगा पंद्रह, चार गुणा में तो चार यहाँ भाग में आ जाएगा, तो पी बराबर पंद्रह बटे चार। क्या यही आंसर है? बिल्कुल देखते हैं ऑप्शन में दिया है तो हो ही नहीं सकता कि ना दे पंद्रह बटे चार। पंद्रह बटे चार का मतलब देख लो पहला वाला ही ऑप्शन दे दिया है, बिल्कुल पंद्रह बटे चार। समझ में आ गया आप लोगों को? ऐसे ही आप लोगों को लगाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न यहाँ पे सातवां प्रश्न यहाँ पे हल करते हैं। सातवां है कि यदि पंद्रह कॉट थीटा बराबर आठ तो साइन थीटा का मान यहाँ पे पूछा है। ये भी प्रश्न बहुत ज्यादा ही इजी है, देखिए कैसे इसको हल करेंगे। चलिए इसको भी ध्यान से समझिए, मैंने एक पेज ले लिया। तो देखो सातवां प्रश्न क्या है, यहाँ पे पंद्रह दिया है ना, पंद्रह यहाँ बोला है कि कॉट थीटा बराबर आठ और बोला यहाँ पे कि साइन थीटा का वैल्यू ज्ञात कीजिए। बहुत ही ज्यादा सिंपल है। देखो ध्यान से आप एक चीज समझो कि यहां से पहले कॉट थीटा का वैल्यू निकालो, तो कॉट थीटा बराबर क्या हो जाएगा आठ, ये पंद्रह गुणा में पंद्रह उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा भाग में हो जाएगा। अब बात बताओ कि कॉट थीटा बराबर क्या होता है, कॉट थीटा बराबर होता है आधार बटे के लंब, तो आधार बटे के लंब हो जाएगा। और साइन थीटा का वैल्यू पूछा है, साइन थीटा का वैल्यू क्या होता है यहाँ पे लंब बटे के कर्ण, तो लंब तो दिया है, कर्ण निकालना होगा तो पहले यहाँ से कर्ण निकालो, क्योंकि आधार आठ दिया है लंब पंद्रह दिया है, तो कर्ण निकल सकता है कि नहीं, पाइथागोरस नियम लगा देंगे। तो पाइथागोरस नियम से कर्ण अगर हम निकालें तो कर्ण बराबर क्या होता है, कर्ण बराबर फार्मूला होता है यहाँ पे कि लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर करणी में, यही तो होता है कर्ण बराबर। तो यहाँ से कर्ण बराबर आप निकाल लो तो लंब स्क्वायर, लंब यहाँ पे पंद्रह है तो हो जाएगा पंद्रह का स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, आधार यहाँ पे आठ है तो हो जाएगा आठ का स्क्वायर। यहाँ तक समझ में आ रहा है आप लोगों को? तो यहाँ पे कर्ण बराबर क्या हो जाएगा, करनी में पंद्रह का वर्ग करो तो कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस प्लस आठ का वर्ग करोगे तो आठ चौसठ। इसके बाद अगर कर्ण यहाँ से निकालोगे तो कर्ण बराबर करणी में कितना आ जाएगा पांच चार नौ छह दो आठ, यहाँ पे दो, दो सौ नवासी। तो कर्ण बराबर क्या आ जाएगा दो सौ नवासी किसका वर्गमूल होता है आप बताओ, आपको सत्रह को होता है। तो कर्ण का वैल्यू कितना आ गया सत्रह। हमसे वैल्यू पूछा है क्या साइन थीटा, तो साइन थीटा बराबर क्या होता है लंब बटे के कर्ण। लंब तुमको मालूम ही था कि पंद्रह है, कर्ण बस ज्ञात करना था, कर्ण इधर आ गया सत्रह।
तो पंद्रह बटे सत्रह जो है वो साइन थीटा का वैल्यू हो जाएगा, जो कि ऑप्शन में दिया है। देखते हैं पंद्रह बटे सत्रह का मतलब यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा। देखिए पंद्रह बटे सत्रह डी वाला प्रश्न जो है राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसी तरह सारे क्वेश्चन आप लगा पाओगे, बस ध्यान से वीडियो देख लो, एक बार अपने से प्रैक्टिस कर लेना। जब अपने से प्रैक्टिस कर लोगे तो पूरा दिमाग में छप जाएगा, जब पेपर देने जाओगे तो सारे प्रश्न अपने से करके आसानी से चले आओगे। ये प्रश्न देख लो, ध्यान से समझने का प्रयास करना, इस प्रश्न को थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला प्रश्न है। आठवां बोला कि यदि त्रिभुज एबीसी तथा त्रिभुज एक्स वाई जेड दो समरूप त्रिभुज हैं तथा कोण ए बराबर पचहत्तर अंश और कोण वाई बराबर संतावन अंश हो तो कोण सी का मान ज्ञात कीजिए। थोड़ा सा बस दिमाग लगाना है, इसके बाद तुरंत आंसर आ जाएगा। हमें क्या करना है कि दो त्रिभुज में बना लेता हूँ, छोटा सा समझाने के लिए बना लेता हूँ, इसके बाद तुरंत समझ में आ जाएगा, बहुत भारी सवाल नहीं है, ध्यान समझना। मैंने दो त्रिभुज बनाया, एक का नाम मैंने रखा ए बी सी, एक त्रिभुज मैंने ए बी सी रखा, एक त्रिभुज हमको दिया है एक्स वाई जेड, मैंने रख दिया। यहाँ चीज बोला है दोनों समरूप हैं, दोनों समरूप हैं और कोण ए पचहत्तर अंश दिया है और कोण वाई संतावन अंश दिया है। अब पूछा है कि कोण सी का मान ज्ञात कीजिए। अब एक बात मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से आप सुनना इस बात को, जब आप जानते हो कि त्रिभुज ए बी सी ये समरूप बोल दिया है आगे त्रिभुज एक्स वाई जेड, जब दोनों त्रिभुज आपस में समरूप हैं तो भुजाएं समानुपात होंगी, संगत कोण भी बराबर होगा। ये बात आप लोग जानते हो कि अगर दोनों त्रिभुज समरूप हैं तो भुजाएं भी बराबर होंगी और संगत कोण भी बराबर होंगे। अब ध्यान से समझो, यहाँ पे मैं और दिया क्या है हमको, यहाँ पे दिया है कि कोण ए बराबर कितना दिया है, देखो उसमें बोला है क्वेश्चन में कि पचहत्तर अंश है और कोण वाई का वैल्यू भी दिया था, कोण वाई का वैल्यू संतावन अंश। ये मैं अपने से नहीं लिख रहा हूं, ये दिया है, मतलब उस क्वेश्चन में दिया है, कोण सी का मान पूछा है। अब देखिए करेंगे क्या हम लोग, अब ध्यान से आप देखिए कि हम लोग लिखेंगे कि त्रिभुज ए बी सी तथा एक त्रिभुज हमारे पास दिया है यक्स वाई जेड, इन दोनों में ध्यान से जब हम लोग देखेंगे तो हमें एक चीज देखने को मिलेगा कि ए बी, देखिएगा ए बी बटे में यक्स वाई, भुजाओं का अनुपात बराबर होगा ना, ए बी बटे में अगर मैं यहाँ पे यक्स वाई कर दूं बराबर इधर में आप लोगों का ए सी, ए सी भुजा किसके बटे में हो जाएगा, यक्स जेड के बटे में हो जाएगा, होगा कि नहीं? बिल्कुल, भुजाएं समानुपात होती हैं अगर दो त्रिभुज आपस में बराबर है। तथा अब ध्यान दो, तथा थोड़ा एंगल पे ध्यान दो, तथा कोण ए जो होगा, ध्यान सुनिएगा, कोण ए जो होगा कोण यक्स के बराबर होगा कि नहीं? बिल्कुल होगा। कोण ए जो है कोण यक्स के बराबर होगा और इसीलिए हम कहेंगे कि कोण बी जो होगा, कोण बी वो कोण किसके, वाई के बराबर होगा, बिल्कुल होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि दोनों त्रिभुज समरूप हैं। तो कोण ए कोण एक्स के बराबर हो गया, कोण बी कोण वाई के बराबर हो गया। अब यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, और बोल रखा है आगे यहाँ पे कि कोण बी बराबर, कोण वाई बराबर कितना बोला था, संतावन अंश। तो कोण वाई की जगह मैं संतावन अंश रख दूं तो कोण बी बराबर भी कितना हो जाएगा, संतावन अंश। तो कोण बी बराबर संतावन अंश और कोण ए बराबर यहाँ पचहत्तर अंश। और आप लोग जानते हो कि अगर मैं यहाँ पे त्रिभुज एबीसी की बात करूं, क्योंकि सी का मान पूछा है ना, सी का मान, अगर मैं यहाँ त्रिभुज एबीसी में बात करूं कि त्रिभुज एबीसी में, तो त्रिभुज के तीनों अंतों को कोणों का योग कितना होता है, 180 अंश। आप लोग भी जानते हो। तो आप कहोगे कि कोण ए धन कोण बी धन कोण सी बराबर 180 अंश। त्रिभुज के अंतः कोणों का योग कितना होता है, 180 अंश होता है। अब कोण ए का मान तो आपको मालूम है, दिया ही है 75 अंश। कोण बी का मान यहाँ से आपने निकाल ही दिया संतावन अंश, और कोण सी का मान हमसे पूछा ही है क्वेश्चन में। अब कितना आसान हो गया। अब यहाँ 75 और यहाँ पे संतावन जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, 132। तो ये हो जाएगा आप लोगों के 132 अंश और प्लस कोण सी बराबर इधर आप लोगों का 180 दिया है। यहाँ से कोण सी निकालो तो कोण सी बराबर क्या हो जाएगा, 180 अंश, और प्लस 132 उधर जाएगा तो माइनस 132। और जब कोण सी बराबर क्या हो जाएगा, 180 में से 132 घटाओगे तो कितना बचेगा बताओ, 48 बटेगा। अब यही कोण सी का वैल्यू तो हमसे पूछा था, कोण सी बराबर क्या होगा, तो कोण सी बराबर यहाँ पे 48 अंश। देखिए दिया है, बिल्कुल देना चाहिए। देखिए ऐसे प्रश्न बने हैं, बस प्रैक्टिस करके जाओगे ना तो 70 में 70 नंबर बिल्कुल आप लोगों का फिक्स, कोई रोकेगा नहीं आप लोगों को। चलिए समझ में आ गया ये भी प्रश्न। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 9। चलिए प्रश्न नंबर 9 देख लेते हैं, मैं पेज भी साथ में ले रहा हूं उसको हल करने के लिए। 9 वाला क्या है कि बिंदु एम जो कि निर्देशांक दिया है माइनस तीन कमा चार कि मूल बिंदु से दूरी पूछा है। अब मेरे प्यारे बच्चों मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होता है, तो आप कहोगे कि अगर ये बिंदु कोई मूल बिंदु अगर मैं मान लेता हूं तो मूल बिंदु का निर्देशांक तो जीरो कमा जीरो होता है, बिल्कुल। तो मूल बिंदु को अगर मैं यहाँ पे ए मान लेता हूं और एक बिंदु यहाँ पे एम है और एम का निर्देशांक दिया है कि माइनस तीन कमा के चार और पूछा है कि बताओ कि मूल बिंदु से दूरी क्या होगी, यहाँ ए एम की दूरी पूछा है कि ए एम की दूरी क्या होगी, तो मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो कमा जीरो होता है। तो यहाँ पे अगर मैं दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र लगाऊं, ए एम निकालना है ना मुझे, ए एम, ए एम की दूरी निकालना है, तो ए एम बराबर क्या होगा, दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र है, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा। सूत्र होता है करनी में x one minus x two का होल स्क्वायर बीच में plus y one minus y two का होल स्क्वायर, यह होता है सूत्र, दो बिंदुओं के बीच का दूरी सूत्र निकालना है। अब देखिए इसमें क्या कहलाएगा, एक तो x one comma y one कहलाता है और ये इसमें कहलाएगा आप लोगों का x two comma y two. ये बात आप लोग भी अच्छे तरीके से जानते हो। बस अब आप लोगों को वैल्यू यहाँ पे पुटअप करना है, तो वैल्यू अब जब पुटअप करोगे तो चलो यहाँ पे क्या होगा, एक्स वन, एक्स वन का वैल्यू कितना है जीरो, माइनस एक्स टू का वैल्यू कितना है माइनस के तीन, जब यह माइनस के तीन आएगा तो इसको प्लस कर देगा, आप लोग भी जानते हो, तो इसका whole square plus y one, y one यहाँ पे जीरो है, माइनस वाई टू यहाँ पे क्या है चार है, इसका आपने होल स्क्वायर कर दिया। अब यहाँ से सिंपल देखिए कितना आसान हो गया यहाँ पे करनी में, जीरो में तीन जोड़ोगे तो कितना होगा, आप कहोगे तीन होगा सर, तो तीन का स्क्वायर कर दो, प्लस जीरो में से चार घटाओगे तो माइनस के चार होगा, इसका आप स्क्वायर कर दो। और एक बात अच्छे तरीके से आप जानते हो कि तीन का स्क्वायर करोगे तो नौ, और प्लस माइनस चार का स्क्वायर करोगे तो प्लस का सोलह, भले ही माइनस है उसका स्क्वायर करो तो प्लस में कन्वर्ट हो जाता है, इतना बात याद रखना। तो यहाँ पे नौ और सोलह जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस, तो यहाँ पच्चीस का मतलब पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है पांच, मतलब ए एम मतलब मूल बिंदु से दूरी जो है ए एम हमने माना था वो पांच आ गया। क्या आ गया पांच, पांच इकाई लिखेंगे। यहाँ पे कोई वैल्यू मेजर नहीं दिया है सेंटीमीटर में तो हम लोग इकाई लिखेंगे, पांच इकाई आ गया। तो यहाँ पे देखिए पांच दिया है क्या, बिल्कुल दिया है, पहला वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो गया पांच। समझ में आ गया आप लोगों को, समझ में आ रहा है ना, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना समझ में आए। चलिए नहीं समझ में आएगा तो कमेंट कर दीजिएगा जरूर से। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर दसवां क्या पूछा है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न नंबर दसवां क्या है, कह रहा है कि बिंदुओं माइनस दो कमा छह और माइनस दो कमा दस को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक। अब मेरे प्यारे बच्चों कितना ही ज्यादा इसने आसान क्वेश्चन पूछ दिया। मध्य बिंदु का निर्देशांक मतलब मान लीजिए कि कोई बिंदु है जिसका निर्देशांक उसने दिया है माइनस दो कमा के छह, एक बिंदु कोई यहाँ पे मान लेता हूं जिसका निर्देशांक दिया है माइनस दो कमा के यहाँ पे दस, ठीक है, दो बिंदु हैं। अब इनको मिलाने वाला एक रेखाखंड बन गया, मान लेते हैं कि ए है और ये बी है, तो मध्य बिंदु अगर ये बीच में कोई एक बिंदु मध्य बिंदु है तो उसको यक्स कमा वाई मान लो, और उसी का निर्देशांक पूछ रहा है कि मध्य बिंदु का निर्देशांक क्या होगा। तो इसका एक फार्मूला होता है मेरे प्यारे बच्चों मध्य बिंदु का निर्देशांक निकालने का। मध्य बिंदु का निर्देशांक अगर यक्स निकालना हो ना तो यक्स बराबर फार्मूला होता है यहाँ पे x one plus x two बटे टू। इसी तरह वाई निकालना होगा तो वाई बराबर फार्मूला होता है y one plus y two बटे टू। और आपको मालूम है कि इसमें से आप लोगों का यह आपका x one comma y one कहलाएगा और यह वाला बिंदु आप लोगों का x two comma y two कहलाएगा, ये तो जानते ही हो, बस वैल्यू आप लोगों को रखना है। चलिए रखिए, तो यक्स निकालना होगा तो यक्स बराबर क्या होगा एक्स वन, एक्स वन का वैल्यू क्या है माइनस के दो plus x two, x two का वैल्यू कितना है यहाँ पे माइनस के दो है और बटे में यहाँ क्या हो गया दो। इसी तरह वाई निकालिए, वाई बराबर क्या होगा वाई वन, वाई वन का वैल्यू यहाँ पे छह और प्लस वाई टू का वैल्यू यहाँ पे क्या हो गया दस और बटे में दो, दोनों साथ में निकाल लो तो हो जाएगा x बराबर माइनस के दो प्लस गुणा माइनस में करोगे तो हो जाएगा माइनस, तो माइनस के दो, ये हो जाएगा y बराबर दस और छह सोलह, सोलह बटे दो, कितना सिंपल है देखो x बराबर अब माइनस दो और माइनस दो मिलकर हो जाएगा माइनस के चार बटे के दो, और इधर हो जाएगा y बराबर काट दो, दो आठ है सोलह, तो ये y बराबर तो आठ आ गया, इसको निकाल लो, इसको काटोगे तो ये भी दो बार में कट जाएगा, तो x बराबर माइनस के दो, तो x बराबर माइनस के दो, y बराबर आठ। तो हमने क्या माना था मध्य बिंदु का निर्देशांक x कमा वाई ही माना था ना, तो x का वैल्यू कितना आ गया माइनस के दो और y का वैल्यू कितना आ गया आठ, माइनस के दो कामा आठ जो होगा मध्य बिंदु का निर्देशांक कहलाएगा। देखते हैं दिया है, देखिए पहला वाला ऑप्शन दिया है कि नहीं, बिल्कुल, बस आप लोगों को एक बार प्रैक्टिस करके जानी मेरे प्यारे बच्चों, सारे क्वेश्चंस करके चले आओगे, मेरी गारंटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह देखते हैं।
चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह भी थोड़े सा बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, फिर आंसर आप लोगों को मिल जाएगा। थोड़ा सा दिमाग, घबराना नहीं है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है आप लोगों को कि किसी समबाहु त्रिभुज एबीसी में यदि एडी बीसी पे लंब हो तो एडी स्क्वायर बराबर होगा। थोड़ा सा दिमाग आप लोगों को लगाना, घबराना नहीं है। देखिए मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पे मैं एक त्रिभुज बना देता हूं थोड़ा जल्दी से, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझा पाऊं। ठीक है, ज्यादा भारी नहीं है, बहुत हल्का ही है, बस थोड़ा सा आप लोगों को कैलकुलेशन थोड़ी सा दिमाग लगाना है। इसके बाद ये आंसर आप लोगों का बिल्कुल आ जाएगा दो मिनट के अंदर। देखिए आप सब कुछ बना दिया, आप समझा रहा हूं। देखो कह रहा है कि किसी समबाहु त्रिभुज, समबाहु मतलब सभी भुजाएं बराबर हों, इतना तो जानते हो ना, समबाहु त्रिभुज बोल दिया मतलब सभी भुजाएं बराबर हैं। त्रिभुज एबीसी है तो मान लीजिए इसको ए या बी और या सी। कह रहा है कि ए डी बी सी पर लंब है, ये बी सी रेखा है जो ए डी लंब है, मतलब इसको डी मानना पड़ेगा। देखो बी सी भुजा पे ए डी जो है लंब है, तो कह रहा तो ए डी स्क्वायर बताओ, ए डी का वैल्यू बताओ, उसका स्क्वायर कर दो। ये वैल्यू हमसे पूछा है, सिंपल बस यही पूछा है। और बोला है कि ए डी जो है बी सी पे लंब है और त्रिभुज कैसा, समबाहु त्रिभुज। बस इतना ही हिंट दिया है, बाकी अपने तरीके से आप लोगों को लगाना होगा। मैं आपको बताता हूं, यहाँ पे एडी पूछा है ना, तो आप एक त्रिभुज देख रहे होगे ध्यान से, एक त्रिभुज आप लोगों को दिया है ए डी सी, ये वाला देखो, ये वाला त्रिभुज ए डी सी, ये छोटा वाला त्रिभुज में ले रहा हूं ए डी सी। अब यहाँ पे देखो ध्यान से, त्रिभुज A D C, A D C में हम लोग लगाएंगे पाइथागोरस नियम। क्या लगाएंगे? पाइथागोरस प्रमेय। अब पाइथागोरस प्रमेय आप लोग जानते हो ना, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, जानते हो ना, यही होता है। तो इसमें जब हम लोग पाइथागोरस नियम लगाएंगे तो ध्यान से समझो, तो यह तो आप लोगों का लंब कहलाएगा, यह आपका आधार कहलाएगा, यह आपका कर्ण कहलाएगा। कहलाएगा कि नहीं? बिल्कुल कहलाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा, लंब। मैं लिख भी देता हूं लंब, ये ए से आधार मान लेता हूं, ये के से कर्ण मान लेता हूं शॉर्टकट में। अब देखो तो यहां जब मैं लगाऊंगा पाइथागोरस नियम तो कर्ण स्क्वायर, कर्ण मतलब एसी का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर, लंब हमारे पास एडी है तो एडी का स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, आधार हमारे पास क्या है यहाँ पे सीडी का ये या डीसी का, ये दोनों बातें एक ही है, डीसी का स्क्वायर। तो हमने पाइथागोरस नियम लगा दिया कि एसी का स्क्वायर बराबर एडी का स्क्वायर प्लस डीसी का स्क्वायर, मतलब कर्ण स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। अब ध्यान से एक बात आप समझना, बिल्कुल ध्यान से। अब समबाहु त्रिभुज में सभी भुजाएं बराबर होती हैं, समबाहु त्रिभुज में सभी भुजाएं बराबर होती हैं, तो ये बताओ कि ये जो एसी है, जो एसी भुजा होगा वो बीसी के बराबर होगा कि नहीं? बिल्कुल होगा। जो एसी भुजा है, एसी वाला भुजा, वो बीसी के बराबर होगा, क्योंकि समबाहु त्रिभुज में सभी भुजाएं बराबर होती हैं। तो मैं एसी की जगह बीसी लिख सकता हूं, बिल्कुल। तो मैं एसी की जगह क्या लिख दिया, बीसी। तो ये लिख हो जाएगा कि बीसी का स्क्वायर, एसी की जगह मैंने बीसी लिख दिया, ये हो जाएगा आप लोगों का एडी का स्क्वायर प्लस डीसी का स्क्वायर। अब कोष्टक में लिख देना कि मैंने ऐसा क्यों किया है, लिख देना कि चूंकि हम जानते हैं कि एसी जो है वो बीसी के बराबर होता है, इसलिए हमने ये काम किया है।
समझ में आ गया आप लोगों को? अब एक चीज ध्यान से सुनो, ये जो बीसी आपको दिखाई दे रहा है, ये बीसी और एडी इसका मध्य बिंदु है, बीच में मध्य बिंदु है, तो क्या मैं ये नहीं कह सकता हूं कि ये जो बीसी होगा, ठीक है, ये बीसी जो होगा वो सीडी का दुगना होगा, दुगना होगा डीसी का। बिल्कुल देखो ये जो डीसी दिखाई दे रहा है, डीसी का अगर मैं दुगना कर दूं तो बीसी नहीं आ जाएगा? बिल्कुल, तो बीसी को मैं लिख सकता हूं दो गुना डीसी, बिल्कुल, तो बीसी को मैंने यहाँ पे लिख दिया दो गुना डीसी, तो बीसी का माने आप लिख दूंगा दो गुना डीसी का ये हो जाएगा स्क्वायर, और ये हो जाएगा आप लोगों का एडी का स्क्वायर और धन यहाँ हो जाएगा डीसी का स्क्वायर। और लिख देना कि चूंकि हमने ऐसा क्यों किया है, तो हमने ऐसा इसलिए किया है कि चूंकि हम जानते हैं कि जो बीसी है ना वह, अ, दुगना डीसी के है, ठीक है, तो दुगना डीसी कर दूंगा तो बीसी के बराबर आ जाएगा, इसलिए वहां पे कोष्टक में लिखना था कि एग्जामिनर समझ में आ जाए कि हाँ कंडीशन क्या किया है बंदे ने। तो यहाँ दो का स्क्वायर करोगे तो चार, तो चार डीसी का स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा आप लोगों का एडी का स्क्वायर प्लस डीसी का स्क्वायर। अब यहां से देखो चार डीसी स्क्वायर, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है, तो ये कैसे लिखोगे आप, चार डीसी स्क्वायर, ये देखो प्लस डीसी स्क्वायर इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस डीसी स्क्वायर बराबर इधर क्या बच जाएगा एडी का स्क्वायर। अब चार डीसी स्क्वायर में से एक डीसी स्क्वायर आपने घटा दिया तो बच गया तीन डीसी स्क्वायर, ठीक है, बराबर इधर बच गया आप लोगों का एडी का स्क्वायर बच गया। हमसे वैल्यू क्या पूछा था, एडी का स्क्वायर तो पूछा था कि एडी का स्क्वायर बताओ, तो एडी का स्क्वायर आ गया आप लोगों का तीन डीसी स्क्वायर कहो चाहे तीन सी डी स्क्वायर कहो, दोनों बात तो एक ही है, चाहे डीसी कहो चाहे सी डी कहो, दोनों चीज एक ही है। और यही पूछा था एडी का स्क्वायर बताओ, देखते हैं दिया है, देखो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में तो ऑप्शन देखिए यहाँ पे तीन सी डी स्क्वायर, तीन सी डी स्क्वायर दिया है कि नहीं, बिल्कुल दिया है, तो आप उसको चाहे सी डी कहो और चाहे डीसी कहो, दोनों बात एक ही है। चौथा वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए मैंने कहा ना थोड़ा सा दिमाग लगाना है, इसके बाद आंसर बिल्कुल आप लोगों के हाथ में रहेगा। चलिए प्रश्न नंबर बारह देते हैं। प्रश्न नंबर बारह भी थोड़ा सा ही दिमाग आपको लगाना है, थोड़ा सा ही दिमाग लगाना है। प्रश्न नंबर बारह में भी आंसर आपके हाथ में होगा। चलिए देखिए प्रश्न नंबर बारह पहले मैं पढ़ता हूं, इसके बाद बताता हूं आप लोगों को। बोला है कि त्रिभुज एबीसी के शीर्षों के निर्देशांक क्रमशः इतना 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 है, यदि बीसी का मध्य बिंदु डी है तो एडी की माप होगी। अब यहाँ पे चित्र बनाना पड़ेगा, चित्र ऑलरेडी मैं बना लिया हूं। अब यहाँ पे त्रिभुज मान लेता हूं ए बी सी, यही बोला है ना त्रिभुज एबीसी में। अब तीनों का निर्देशांक दिया है, तो ए को मान लेता हूं कि सात कमा पांच, बी को मान लेता हूं पांच कमा के सात, सी का निर्देशांक मान लेता हूं माइनस तीन कमा के तीन। उसमें बोला है कि यदि बीसी का मध्य बिंदु डी, तो देखो बीसी का मध्य बिंदु डी है तो यहाँ पे डी मानना पड़ेगा कि बीसी का मध्य बिंदु डी है। तो कह रहा है कि तो एडी का माप बताइए, तो एडी का माप पूछा है, कितना ही ज्यादा सिंपल है वैल्यू, कितना ही ज्यादा आप लोगों का सिंपल है। तो यहाँ पे एडी का वैल्यू ज्ञात करने के लिए मुझे डी का निर्देशांक चाहिए, और डी जी डी जो है वो तो बी और सी का मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु का सूत्र निकाल कर आप डी निकाल लो, फिर दो बिंदु के बीच की दूरी का सूत्र निकाल के एडी निकाल लेना। तो पहले मध्य बिंदु का सूत्र हम लगा के यहाँ पे डी का निर्देशांक निकालेंगे। और मध्य बिंदु का सूत्र क्या कहता है, मध्य बिंदु का सूत्र कहता है मेरे प्यारे बच्चों कि अगर आपको निकालना है डी, मध्य बिंदु है ना डी, तो डी निकालना है तो मध्य बिंदु का सूत्र कहता है कि x one plus x two बटे टू होता है और comma y one plus y two बटे टू होता है। ठीक है, तो यहाँ से निकाल लो डी, तो यह हो जाएगा आप लोगों का डी बराबर, और आपको मालूम है कि आप लोगों का x one comma y one कहलाएगा और ये वाला वैल्यू आप लोगों का x two comma y two कहलाएगा, आप लोग जानते हो। तो यहाँ से एक्स वन का वैल्यू तो पांच आ गया, प्लस एक्स टू का वैल्यू यहाँ पे माइनस के तीन है, तो यहाँ पे लिख दो माइनस के तीन अब बटे में दो, वाई वन का वैल्यू तो यहाँ तो सात है, प्लस वाई टू का वैल्यू यहाँ पे तीन है और बटे में दो। तो यहाँ से पहले डी निकाल लो मध्य बिंदु, तो डी बराबर क्या हो जाएगा पांच प्लस गुणा माइनस में करोगे तो माइनस के तीन बटे दो और ये हो जाएगा सात तीन दस बटे के दो। तो यहाँ से जब डी मध्य बिंदु निकालोगे तो पांच में से तीन जाएगा तो दो बटे के दो और ये हो जाएगा दो पांच दस, और यहाँ से डी जब निकालोगे तो ये भी तो कटेगा दो एकम दो, तो दो एकम दो एक बार में कट गया ये पांच, तो डी बराबर कितना गया एक बटे पांच, मतलब डी का जो मध्य बिंदु आ गया वो एक कामा पांच आ गया, एक कामा पांच आ गया। तो मैंने इसको मान लिया कि ये आपका हो गया एक कामा के पांच। हमसे पूछा था क्वेश्चन में क्या कि हमको पूछा था कि एडी का वैल्यू बताओ कि एडी बराबर क्या होगा, तो एडी का वैल्यू पूछा है तो मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको इस तरह कर दूंगा, इसको ए मान लेता हूँ, इसको डी मान लेता हूँ। तो एडी ज्ञात करना मतलब दो बिंदु के बीच की दूरी ही ज्ञात करना है, तो एडी बराबर क्या हो जाएगा, ए का निर्देशांक दिया है सात कमा के पांच और डी का निर्देशांक अभी आया है एक कमा के पांच। अब एडी निकालना है तो एडी निकाल लो यहाँ से, दो बिंदु के बीच का सूत्र क्या होता है, होता है आप लोगों का x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, यही तो होता है। तो वहां पे आप जानते हो कि एक्स वन यहाँ पे सात है माइनस एक्स टू यहाँ पे एक है, इसका whole square plus y one यहाँ पे पांच है माइनस वाई टू भी यहाँ पे पांच है, इसका होल स्क्वायर। तो हो जाएगा करनी में सात में से एक जाएगा तो छह का होल स्क्वायर प्लस पांच में से पांच गया तो जीरो का होल स्क्वायर। फिर करनी में देखो क्या हो जाएगा, छह का स्क्वायर करोगे तो छत्तीस, जीरो का स्क्वायर करोगे तो जीरो, छत्तीस में जीरो जोड़ोगे तो छत्तीस और छत्तीस का वर्गमूल छह, तो छह ही जो है ए डी बराबर आ गया। ए डी मतलब छह इकाई, क्या जाएगा छह इकाई, ये हो गया आंसर। देखिए दिया है क्या, तो छह मात्रक का ये या छह इकाई के, दोनों बात एक ही है, तो ये हो गया छह मात्रक जो है इसका राइट आंसर हो गया। सी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया। समझ में आ रहा है आप लोगों को? देखिए कितना आसान है, बस एक बार प्रैक्टिस करके जाने आप लोगों को, सारी चीजें आसान है, एक बार प्रैक्टिस कर जाओ ना सारे प्रश्न करके चले आओगे।
चलिए मेरे प्यारे बच्चों फटाफट एक पेज और मैं ले लेता हूं इन क्वेश्चनों को हल करने के लिए। तेरहवां प्रश्न देखिए क्या है, यदि सेक थीटा बराबर दो तो थीटा का मान होगा। अब इतना ज्यादा सिंपल प्रश्न तो आप अपने से भी कर सकते हो, हालांकि मैं बता देता हूं यहाँ पे कि सेक थीटा बराबर दो दिया है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। सेक थीटा बराबर, अब सेक कितना अंश का मान दो होता है, आपको होगा सेक साठ अंश का मान, तो सेक साठ अंश लिख दो, सेक साठ अंश बराबर दो होता है तो दो को मैंने सेक साठ अंश लिख दिया। अब यहाँ पे काटो भाई काटो, सेक से सेक कट गया, यहाँ बच गया थीटा बराबर साठ। यही पूछा था कि थीटा का मान क्या होगा, तो थीटा का मान तो साठ अंश आ गया, साठ अंश का मतलब बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो गया। अब बताइए इससे भी ज्यादा सिंपल प्रश्न आपको चाहिए, हाँ एक मिनट में कर दोगे। आगे बढ़ोगे, अगला प्रश्न देख लो, प्रश्न नंबर फोर्टीन। प्रश्न नंबर फोर्टीन नोट करो जल्दी से। बोला है कि cosec theta minus cot square theta, फिर एक कोष्टक में दिया है one minus cos square theta का मान। अब ये भी प्रश्न बहुत ज्यादा सिंपल, बस थोड़ी सी समझदारी चाहिए। देखिए कैसे, जब आपको बोल रखा है कि कोसेक थीटा माइनस, और यहाँ बोल रखा है आप लोगों को कॉट स्क्वायर थीटा, एक कोष्टक में दिया हुआ है और एक कोष्टक में दिया है आप लोगों का कि one minus cos square theta दे रखा। अब ध्यान समझना यार, रूल थोड़ा सा रूल लगेगा। कोसेक स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं वन बटे साइन स्क्वायर थीटा, ये रूल कहता है, ये नियम आप पढ़े होंगे त्रिकोणमिति में कि कोसेक स्क्वायर थीटा को हम वन बटे साइन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। माइनस कॉट स्क्वायर थीटा का सूत्र क्या होता है, इसको हम लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा बटे साइन स्क्वायर थीटा। ये रूल है, मतलब ये सूत्र है कि कॉट स्क्वायर थीटा को हम कॉस स्क्वायर थीटा बटे साइन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। आप पढ़े होंगे तो जानते होंगे। और ये आप लोगों का जैसे आप वैसे रहने दो, one minus cos square theta, इसको चेंज करने की जरूरत नहीं है। अब ध्यान से एक चीज समझना, यहाँ पे एलसीएम ले लो, एलसीएम क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा ए भी है, साइन स्क्वायर थीटा बी भी है, तो यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। अब ध्यान से एक चीज सुनो, sine square theta sine square theta cancel, सिर्फ बचेगा एक माइनस, इधर साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा कैंसिल, सिर्फ बचा क्या, ऊपर कॉस स्क्वायर थीटा बचा। ये एक कोष्टक में बच गए हैं, ये एक कोष्टक में है, और बाहर आपका दिया हुआ है one minus cos square theta दिया हुआ है। अब ध्यान समझो, one minus cos square theta formula होता है साइन स्क्वायर थीटा, फार्मूला जानते हो ना आप लोगों, one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा होता है, और नीचे आपका बचा ही है आप लोगों का साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। और गुणे में one minus cos square theta बराबर भी साइन स्क्वायर थीटा होता है, क्योंकि one minus cos square theta बराबर sine square theta, one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा होता है। फार्मूला आप लोग जानते हो बिल्कुल। तो यहां से देखो sine square theta sine square theta cancel, आपका सिर्फ ऊपर वाला बच जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, यही होगा आंसर साइन स्क्वायर थीटा। देखिए दिया है क्या, हो ही नहीं सकता कि ना दे। ध्यान से देखो डी वाला ऑप्शन दिख रहा होगा आप लोगों को, डी वाला जो है इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर होगा मेरे प्यारे बच्चों। समझ में आ रहा है आप लोगों को ना, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए फटाफट बढ़ेंगे हम प्रश्न नंबर पंद्रह की तरफ। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए क्या है।
देखिए प्रश्न नंबर 15 भी बहुत ज्यादा ही इजी है, ज्यादा भारी नहीं है, बिल्कुल एक लाइन का आंसर है। एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल 9 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो उसके आधार की, आ, उसके आधार की त्रिज्या होगी। अब मेरे प्यारे बच्चों एक बताओ, लंबवृत्तीय बेलन बोला है, ठीक है। अब यहाँ पे बेलन आप देखे हो, यह आप लोगों का बेलन मैं दिखा देता हूँ, यह बेलन है। और उसने बोला कि बेलन के आधार का क्षेत्रफल, मतलब उसके नीचे वाला जो क्षेत्रफल है आधार का क्षेत्रफल, तो उसका वृत्ताकार होता है, वृत्त के आकार का होता है। तो वृत्त का क्षेत्रफल हमको दिया है 9 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है, तो उसके आधार की त्रिज्या, मतलब ये उसके आधार की ये त्रिज्या पूछ रहा है कि त्रिज्या क्या होगा। अब आप ही बताओ मेरे प्यारे बच्चों कि लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल 9 पाई दिया है, ठीक है, और लंबवृत्तीय बेलन का जो आधार होता है वो क्या होता है, वृत्ताकार, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो पाई आर स्क्वायर बराबर तो आपको 9 पाई दे ही रखा है, तो यहाँ से आप वैल्यू निकाल लो ना, पाई से पाई कैंसिल कर दो, इधर हो गया आर स्क्वायर बराबर 9, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, यह वर्ग है उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, वर्गमूल हो जाएगा, तो आर बराबर 9 का वर्गमूल 3 होता है, तो त्रिज्या आपकी क्या आ गई, 3। आ, यही पूछा था ना कि त्रिज्या बताइए, त्रिज्या 3 सेंटीमीटर आ गया। आप बताओ दो लाइन का आंसर है, बिल्कुल पहला वाला ऑप्शन, दो लाइन क्या है, आप तुरंत ऐसे ही कैलकुलेशन करके लगा पाओगे इसको तुरंत। तो बताओ ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएंगे, आप एक मिनट में करके चले आओगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लो, प्रश्न नंबर 16, इसको थोड़ा सा समझने की जरूरत है, ये भी बहुत भारी नहीं है, थोड़ा समझने की जरूरत है। 16वां प्रश्न है, 4 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत खींचे जा सकने वाले वर्ग का क्षेत्रफल होगा। अब मेरे प्यारे बच्चों बताओ, 4 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है, ठीक है, तो 4 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत खींचे जा सकने वाले वर्ग का क्षेत्रफल, ये ऐसे कह रहा है। कहने का मतलब है कि अगर ये मैं वर्ग बना देता हूं तो इसके यहां से वृत्त खींचा गया है, ये इस तरह यह वृत्त है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि 4 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के अंतर्गत, तो यह वृत्त, वृत्त का त्रिज्या हमको दिया है, वृत्त का जो त्रिज्या है वो 4 सेंटीमीटर है। तो कह रहा है कि वर्ग का क्षेत्रफल, इसके बीच में जो वर्ग है उसका क्षेत्रफल बताओ। तो ये बात बताओ कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर। तो एक चीज ध्यान से समझो कि आर बराबर 4 सेंटीमीटर दिया है त्रिज्या, ठीक है, वृत्त का त्रिज्या 4 सेंटीमीटर दिया है, दिया है बिल्कुल। अगर हमें इसका व्यास निकालना हो, यहां से लेके यहां तक पूरा निकालना हो, क्योंकि हमें तो विकर्ण चाहिए, तो पूरा व्यास निकालना हो तो डी बराबर होता है टू आर, तो डी बराबर टू इंटू आर मतलब 4, तो डी बराबर 4 दूनी के 8 सेंटीमीटर। व्यास जो होगा वो 8 सेंटीमीटर होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल नॉर्मल बात है कि होगा। भुजा मान लेते हैं कि वर्ग की भुजा ए है, इसको ए मान लो, इसको ए मान लो, इसको ए मान लो, इसको, क्योंकि वर्ग की भुजाएं सभी बराबर होती हैं, ठीक है। तो भुजा को हमने ए मान लिया। तो अगर मैं वर्ग का विकर्ण की बात करूं तो विकर्ण क्या होता है, विकर्ण ये पूरा होता है, ये विकर्ण इसे बोलते हैं, ठीक है, विकर्ण इसे बोलते हैं, मतलब कि विकर्ण जो होगा वो वृत्त के व्यास के बराबर होगा, होगा कि नहीं। तो आप कहोगे कि वर्ग का जो विकर्ण होगा, वर्ग का विकर्ण।
वर्ग का जो विकर्ण होगा वो वृत्त के व्यास के बराबर होगा, वृत्त का व्यास के बराबर होगा, बिल्कुल होगा। अब जानते हो कि वह वर्ग का विकर्ण क्या होता है, तो वर्ग का विकर्ण का सूत्र होता है करणी में टू ए, आ वृत्त का व्यास अभी निकला है यहाँ से आठ, निकला है कि नहीं, तो यहाँ ए निकाल लो, ए बराबर क्या हो जाएगा आठ, यह करणी में तो गुणा में, करणी में उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो ए बराबर क्या आ गया आठ बटे करणी में दो आ गया। हमसे पूछा क्या है, तो वर्ग का क्षेत्रफल। अब आप जानते ही हो कि वर्ग का क्षेत्रफल अगर मैं यहाँ निकालूं तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर, मतलब भुजा का स्क्वायर होता है। अब भुजा हमारे पास कितना आया है आठ बटे करणी में दो, तो आठ बटे करणी में दो का क्या कर दो तुम स्क्वायर कर दो, तो करोगे तो आठ का स्क्वायर करोगे तो चौसठ, अब बटे करणी में दो का स्क्वायर करोगे तो दो, तो दो से चौसठ को कराओगे तो बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर जो है उसका क्षेत्रफल आ गया मेरे प्यारे बच्चों। कितना ज्यादा सिंपल, थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। बत्तीस मतलब बी वाला ऑप्शन देखो बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया, बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए प्रश्न नंबर सत्रह की तरफ बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न नंबर सत्रह भी बहुत ज्यादा इजी, आपसे तो माध्य पूछा है कि निम्नलिखित सारणी के माध्य बताइए। अब देखिए वर्ग अंतराल आपको दिया ही है, बारंबारता आपको दिया ही है, सिर्फ माध्य पूछा है। माध्य कैसे निकाला जाता है उसके लिए थोड़ा ग्राफ बनाना पड़ता है, थोड़ा सा ग्राफ, ज्यादा नहीं बड़ा। एक तो कॉलम वर्ग अंतराल का ही रहता है, पहला वाला कॉलम तो वर्ग अंतराल का ही रहता है, कोई दिक्कत नहीं, वर्ग अंतराल वाला पहला कॉलम हमने बना दिया। दूसरा कॉलम तो बारंबारता का रहता है, दूसरा कॉलम बारंबारता, बिल्कुल घबराना नहीं है, बहुत सिंपल है। बारंबारता को हम लोग यहाँ से एफ आई से डिनोट करते हैं, एफ आई से डिनोट करते हैं। तो वर्ग अंतराल बारंबारता, इसके बाद एक्स्ट्रा दो ग्राफ बनाना पड़ता है, एक आपको एक्स आई बनाना पड़ता है, एक्स आई मतलब मध्यमान, और एक आपको F I into X I बनाना पड़ता है। बस यही दो चीज अलग से जुड़ता है, बाकी ये दो चीज तो आप लोगों के दिया ही रहता है। देखो वर्ग अंतराल में आपको दिया है क्या, तीन पांच, ठीक है, इसके बाद पांच सात, इसके बाद सात नौ, इसके बाद क्या दिया है यहाँ पे सात नौ के बाद नौ ग्यारह, मैं यहाँ लिख देता हूं, आपको दिख नहीं रहा होगा, नौ ग्यारह। बारंबारता देखिए चार दो एक तीन, मैं अपने से लिख देता हूं यहाँ से, आ, क्या दिया है चार दो एक तीन, मैंने लिख दिया। तो ये चीज दो तो किताब में जो दिया था वही तो मैं लिखा हूं, अलग से क्या चीजें हैं, तो अलग से ये चीजें एक्स आई, एक्स आई मतलब क्या होता है मध्यमान, मध्यमान मतलब तीन और पांच के बीच क्या है, तो आपको तीन और पांच के बीच तो चार है, पांच और सात के बीच क्या है, तो आपको तो छह है, सात और नौ के बीच क्या है आठ है, नौ और ग्यारह के बीच क्या है दस है। बस देखो कितना सिंपल है, मध्यमान निकल गया। अब X F I into X I मतलब इन दोनों का आपस में गुणा कर दो, तो चार गुणा चार में करोगे तो चार चौको सोलह, छह गुणा दो में करोगे तो छह दूनी के बारह, फिर आठ गुणा एक में करोगे तो आठ एकम आठ, दस गुणा तीन में करोगे तो दस तिहाई तीस। अब बताओ, अब इतना भी सिंपल नहीं कर पाओगे? बिल्कुल बिल्कुल कर पाओगे। तो इसका पहले योग निकालो, सिग्मा एफ आई का। सिग्मा एफ आई मतलब जो भी संख्या जोड़ दो, तो चार दो छह एक सात, सात तीन दस, तो सिग्मा एफ आई बराबर दस आ गया। अब इतना नहीं कर पाओगे, इधर इसको जोड़ लो, sigma F I into X I, इनका योग कर लो, तो यहाँ पे जोड़ो तो ये अट्ठाईस और अट्ठाईस आठ कितना होता है, छत्तीस, और छत्तीस और तीस कितना होता है, छाछठ। तो ये हो गया आप लोगों का छाछठ। अब आपको समांतर माध्य और समांतर माध्य का सूत्र आप जानते ही हो। माध्य पूछा है ना, माध्य, सॉरी माध्य, माध्य का ये या माध्यिका का ये, तो माध्य, माध्य का सूत्र क्या कहता है, जिसे हम लोग एक्स बार निकालते हैं, माध्य को हम लोग एक्स बार से डिनोट करते हैं। तो एक्स बार बराबर सूत्र होता है sigma F I into X I बटे में सिग्मा एफ आई, यह सूत्र कहता है। तो यहाँ पे sigma F I into X I कितना आया है, छाछठ, और सिग्मा एफ आई बराबर कितना आया दस, तो छाछठ बटे दस मतलब छह दशमलव छह जो है वो माध्य आ गया। यही होगा आंसर, बिल्कुल यही होगा आंसर। दिया होगा, क्यों नहीं दिया होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना दे। देखिए छह दशमलव छह दिया है ना, तो कितना आसान है बताइए, आप घबरा जाओगे, बस एक बार प्रैक्टिस करके जाओगे सत्तर में सत्तर नंबर लेकर आओगे। चलिए फटाफट बढ़ेंगे आगे, अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर अट्ठारह। देखिए प्रश्न नंबर अट्ठारह कितना सिंपल है, ये तो समझने वाली बात है। प्रश्न नंबर अट्ठारह कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है तो अभाज्य संख्या के आने की प्रायिकता होगी। अब मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आप ये बताओ कि प्रायिकता का फार्मूला आपको मालूम है? प्रायिकता का फार्मूला मालूम है? तो आपको जी नहीं, या कुछ बच्चे कहेंगे जी मालूम है, तो चलिए मैं बता देता हूँ मालूम हो या नहीं। देखिए प्रायिकता निकालने का फार्मूला होता है अनुकूल परिणाम। क्या होता है? अनुकूल परिणाम। मैं यहाँ लिख देता हूं, इसके बाद इस क्वेश्चन को आपको बता दूं, बहुत सिंपल है, पहले फार्मूला तो लिख लो तभी तो लगा पाओगे। अनुकूल परिणाम बटे कुल संभव परिणाम, कुल संभव परिणाम। इसके बाद देखिएगा ये सवाल बस पांच सेकंड का है, पांच सेकंड में इस क्वेश्चन को आप लगा पाओगे। यह फार्मूला आपको मालूम है ना। अब देखो ध्यान समझो, बोला कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है। अब आप ये बताओ, एक पासा है, पासा को एक बार फेंकोगे तो कुल संभव परिणाम कितना हो गया, तो आपका वो छह। तो आपका वो डायरेक्ट छह कैसे बता दिए सर जी? तो पासा में या तो एक आएगा, या तो दो आएगा, तो तीन आएगा, तो चार आएगा, तो पांच आएगा, तो छह आएगा। छह फलक होते हैं, छह ही आएंगे। तो यहाँ पे कुल संभव परिणाम कितना हो गए, छह। तो नीचे आप लिख दो कुल संभव परिणाम तो छह होंगे भाई, ये तो जानता हूँ नीचे तो छह ही होंगे, ये बात तो कंफर्म है। इसके बाद अनुकूल परिणाम, अब बोला क्या है कि एक पासे को एक बार फेंका जाता है तो अभाज्य संख्या के आने की प्रायिकता, तो अभाज्य संख्या छह में अभाज्य संख्या कौन कौन सी है, तो अभाज्य संख्या छह की अगर बात करें तो छह में अभाज्य संख्या एक तो दो होती है, एक तीन होगी और एक पांच होगी, यही अभाज्य संख्या होंगी। तो अभाज्य संख्या या तो दो आएगा या तो तीन आएगा तो पांच आएगा। तो अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी है, एक दो तीन, तो अनुकूल परिणामों की संख्या तीन हो गया, अकुल संभव परिणाम छह हो गया, काट दो, तीन एकम तीन, तीन दूनी के छह, एक बटे के दो, बस एक बटे दो मतलब बी वाला ऑप्शन। अब बताओ समझ में आया कि नहीं? बिल्कुल कंसेप्ट आपको समझ में आ गया, इतना ज्यादा सिंपल है, बस एक बार आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, इसके बाद आंसर बिल्कुल आपके हाथ में होगा।
ये भी फार्मूले पे ही है, ये उन्नीसवां प्रश्न जो है ना, ये भी फार्मूले, बिना फार्मूले के नहीं लगा पाओगे इसको। बोला कि यदि किसी आवृत्ति वितरण का माध्य, माध्य तो आपको दिया है, माध्यिका भी दिया है, पूछ रहा है कि बहुलक बताइए। अब फार्मूला मालूम रहेगा तभी तो, तो मैं लिख देता हूं भाई फार्मूला। फार्मूला ये कहता है कि बहुलक बराबर जो होता है वो तीन गुणे क्या होता है, माध्यिका। क्या होता है, तीन गुणे माध्यिका होता है। फिर इसके बाद कोष्टक बंद कर दो, माइनस दो गुणे माध्य होता है। जब तक ये फार्मूला नहीं याद रहेगा तब तक आप लगा ही नहीं पाओगे इस क्वेश्चन को। अब सारी वैल्यू आपको दिया है, बहुलक आपसे पूछा है तो बहुलक की जगह आप तो सिर्फ बहुलक ही लिखे हुए। इसके बाद तीन गुणे माध्यिका, माध्यिका दिखिए दिया है, माध्यिका आपको इक्कीस दे रखा है तो आप इक्कीस लिख दो, माइनस दो गुणे माध्य, माध्य आपको दिया है बीस दशमलव के पांच दिया है, क्या आप नहीं लगा पाओगे? बिल्कुल। बहुलक बराबर क्या आ जाएगा, इक्कीस तिहाई तीन एकम तीन, तीन दोनों के छह, इक्कीस तिहाई कितना होगा तिरसठ माइनस बीस दशमलव पांच में जब दो का गुणा करोगे तो बीस दूने की चालीस, एक इकतालीस, बिल्कुल इकतालीस आ गया। तो यहाँ बहुलक बराबर कितना आ गया, तिरसठ में से इकतालीस घटा दो तो आपको हो गया तिरसठ में से इकतालीस घटा देंगे बाईस, बाईस जो है वो आ गया बहुलक। बस यही क्वेश्चन पूछा था, बाईस का मतलब यहाँ पे देखो डी वाला प्रश्न जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब बताइए क्या इन तरह प्रश्नों को नहीं लगा पाओगे? एक बार प्रैक्टिस करके जाओगे ना तुरंत आप इसको लगा पाओगे। अब देखो ये भी आप लोगों का कंसेप्ट है, ये भी आपका कंसेप्ट प्रायिकता वाला है ना, ये भी कंसेप्ट ही है कि निम्नलिखित में से कौन सी किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती। मेरे प्यारों एक बात समझो, जो प्रायिकता होता है ना वो प्रायिकता एक होता है, एक से ज्यादा हो ही नहीं सकता, एक से कम हो जाए चलेगा, लेकिन उसका पूरा अधिकतम वैल्यू एक ही होता है। तो ये बताओ एक सही है, ये तो होगा, तीन बटे पांच क्या ये होगा, तीन बटे पांच, तो आपको ये तो छोटा ही होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये चार बटे तीन यही नहीं होगा, क्योंकि चार बटे तीन में जब चार में तीन का भाग दोगे तो तीन एकम तीन, एक बच गया फिर दशमलव फिर जीरो, तीन तीन नौ, ये एक से ज्यादा वैल्यू हो रहा है, एक से ज्यादा वैल्यू हो रहा है मतलब इसका प्रायिकता नहीं हो सकता है। बाकी सबकी वैल्यू ये तो एक है, बाकी ये भी एक से कम है, ये भी एक से कम है, क्योंकि आपका जीरो दशमलव छह हो जाएगा और ये हो जाएगा आप लोगों का जीरो दशमलव तीन छह का अठारह, जीरो दशमलव कुछ पॉइंट करके होगा, ये तो एक है ही, तो प्रायिकता कौन सा नहीं होगा, तो ये वाला नहीं होगा, क्योंकि एक से मान ज्यादा हो रहा है। समझ में आ गया? तो ये बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करा दिया। कल मैं आप लोगों को खंड ब कराऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लॉन्ग हो गया। अब बहुत अच्छे तरीके से समझाया हूं, इसकी प्रैक्टिस कर लो, आज आज इसकी प्रैक्टिस कर लो, कल वो खंड ब वाला करा दूंगा। और वीडियो को लाइक करके शेयर करो, इतना बढ़िया से पढ़ाया हूं मैं, एक घंटे लग गए मुझे सारे क्वेश्चन समझाने में, तो लाइक करके शेयर करो कि सारे सभी बच्चे के सत्तर में सत्तर नंबर आया है कि सिर्फ आपका ही आएगा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, लाइक कमेंट करके ही आपको जाना है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।